मिंटू चिड़ा बड़ा भाई था। वह अपने छोटे भाई बबलू चिड़े से कहता है,
मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि पिताजी मरने से पहले ये जमीन मेरे नाम लगवा गए थे, फिर तुम बार बार क्यों मुझे तंग करने आ जाते हो? ऐसा कैसे हो सकता है? मैं आपका भाई हूँ और पिताजी की जायदाद पर मेरा भी बराबर का अधिकार है। मेरे घर में खाने को कुछ नहीं है, आप मेरा हिस्सा मुझे दें, नहीं तो मैं क्या नहीं तो तुम क्या कर लोगे? जो करना है कर लो।
उस पर छोटा भाई रोने लग जाता है।
मैंने तो सुना था कि बड़े भाई पिता जैसे होते हैं, परंतु आप ऐसा भी कर सकते हो, ये मैंने कभी नहीं सोचा था।
मैं कब से तुम्हारी बातें सुन रही हूँ, जाओ भाग जाओ यहाँ से, ऐसा ना हो कि हम मार मार कर तुम्हें इस घर से निकाल दें। फिर छोटा भाई रोता हुआ वहाँ से चला जाता है। वो थोड़ी दूर घने जंगल में एक जगह जाकर बैठ जाता है।
अब मैं अपनी पत्नी से जाकर क्या कहूँगा कि मेरे भाई ने तो मुझे अपने घर से धक्के देकर निकाल दिया है। माँ जी, आप तो देख ही रही हैं, पिताजी आप भी देख लें कैसे बड़े भाई ने सारी जमीन पर कब्जा कर लिया और मुझे कुछ भी नहीं दिया।
ऐसी रोने से काम नहीं चलता, बहादुर बनो, बहादुर अपने माता-पिता की तरह, अच्छाई को आगे बढ़ाओ। और ये लो, ये आपके लिए है। वहाँ एक परी आकर बबलू चिड़े से ऐसा कहती है और उसे एक बांसुरी देती है।
आप कौन हैं और ये चीज मेरे किस काम की है?
मैं तुम्हारी मम्मा की सहेली हूँ, आपको मुसीबत में देखकर आपकी मदद करने आई हूँ। ये एक जादुई बांसुरी है, इसे बजाने से पहले ऐसा कहना, जादुई बांसुरी गाती जा और भूखों को भोजन खिलाती जा। ऐसा कहते हुए वो परी वहाँ से गायब हो जाती है। बबलू चिड़ा भी वो जादुई बांसुरी लेकर घर चला जाता है। तो क्या आपके भाई जायदाद में से हिस्सा देने के लिए मान गए या नहीं?
नहीं, भाई तो नहीं माने, उन्होंने तो मुझे घर से धक्के देकर बाहर निकाल दिया।
अब कैसे चलेगा? महीने का राशन भी खत्म हो गया है और घर का किराया भी आने वाला है। मैंने तो दो दिन से भोजन भी नहीं खाया। फिर उसका पति अपनी पत्नी को उस जादुई बांसुरी के बारे में बताता है।
वो परी मेरी मम्मा की सहेली थी, मुझे दुखी देखकर मेरे पास आई और मुझे ये बांसुरी देकर गायब हो गई।
पति जी, अब मुझे तो भूख बहुत ज़्यादा लगी हुई है, मुझे इस जादुई बांसुरी से भोजन तो लेकर दें। फिर बबलू चिड़ा बांसुरी से ऐसा कहता है,
जादुई बांसुरी गाती जा और भूखों को भोजन खिलाती जा।
और उस बांसुरी को बजाता है। फिर क्या था, वहाँ तो उस जादुई बांसुरी के कारण भोजन ही भोजन आ जाता है। वो दोनों पति पत्नी भोजन खाते हैं और भगवान का शुक्र करते हैं कि उन्हें वो जादुई बांसुरी मिल गई। इस तरह वो पति पत्नी उस जादुई बांसुरी से तरह तरह की चीज़ें लेते, भोजन और दूसरी चीज़ें उस जादुई बांसुरी से लेकर बाजार में बेच देते। ऐसे कुछ ही दिन गुजरते हैं कि वो तो अमीर हो जाते हैं। वो अपना घर भी बना लेते हैं और उनके घर में खाने को ढेर सारा भोजन भी था। वो तो भोजन दूसरे गरीब पक्षियों में बांट भी देते।
उस छोटे को तो मैंने जायदाद में से भी कुछ नहीं दिया, फिर उसके पास इतने पैसे कहाँ से आ गए?
घर भी पक्का बना लिया है और वो भी अपना। देखो तो हर रोज कैसे दूसरे गरीब पक्षियों में भोजन बांटता है। चलो आज रात उसके घर जाकर देखते हैं कि आखिर माजरा क्या है। फिर जैसे ही रात होती है, बड़ा भाई और उसकी पत्नी खिड़की में से देखते हैं।
जादुई बांसुरी गाती जा और मुझे चावल देती जा। तो ये सारा काम इस जादुई बांसुरी से हो रहा है, इसे आज रात ही चुराना होगा।
आधी रात थी, सब सो रहे थे कि बड़ा भाई अपने ही छोटे भाई के घर में चोरी करने आता है। वो चुपके से जादुई बांसुरी उठाता है और भाग जाता है। घर जाकर वो अपनी पत्नी से कहता है,
अब देखना मैं इस जादुई बांसुरी से क्या मांगता हूँ। छोटा तो पागल है जो इस जादुई बांसुरी से केवल भोजन ही मांगता है। जादुई बांसुरी गाती जा और सोने का ढेर लगाती जा।
वो जादुई बांसुरी तो ऐसे लालची पक्षियों के लिए नहीं थी। फिर क्या था कि वो जादुई बांसुरी सोना देने की बजाय उसकी पिटाई शुरू कर देती है। वो जादुई बांसुरी सारी रात उसकी पिटाई करती है। उसकी पत्नी तो डर के मारे एक कोने में छुप जाती है। दूसरे रोज छोटा भाई आकर अपने बड़े भाई की जान बचाता है।
रुक जा ए जादुई बांसुरी, अब बड़े भाई को बहुत सजा मिल चुकी है। भाई याद करो वो दिन जब हम इकट्ठे खेलते थे और माँ के साथ सोते थे, और आज इस धन दौलत और जायदाद ने कैसे हमें दूर कर दिया।
उस दिन के बाद बड़ा भाई भी अपने छोटे भाई से प्यार करने लगता है और वो सब खुशी खुशी रहते हैं। वो चिड़िया अपने माता पिता की अकलौती संतान थी। उसके माता पिता उससे बहुत प्यार करते थे। पापा चिड़िया ऑटो चलाकर अपने परिवार को पाल रहा था, जबकि वो चिड़िया स्कूल में पढ़ती थी।
एक दिन वो चिड़िया अपने पापा से कहती है, आप मुझे भी ऑटो चलाना सिखा देना पापा।
मेरी बेटी ऑटो सीख कर क्या करेगी? बेटा, आप अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दो। आपको पता है ना, मैं आपको डॉक्टर बनाना चाहता हूँ।
पापा, जब मैं आपको ऑटो चलाते देखती हूँ तो मेरा भी मन करता है कि मैं भी ऑटो चलाऊं। प्लीज पापा प्लीज।
ठीक है मेरी बेटी, मैं तुम्हें कल से ऑटो चलाना सिखा दूंगा।
आप भी अपनी बेटी की हर उल्टी सीधी बात मानने लग जाते हैं। अब इसकी शादी की उम्र हो गई है, अब हमें इसकी शादी की तैयारी करना है। लेकिन माँ, मैं अभी शादी नहीं करना चाहती। मैंने तो अभी पढ़ लिख कर अपने पापा के सपने को पूरा करना है।
मेरी बेटी ठीक ही तो कह रही है, मैं अभी इतनी जल्दी अपनी बेटी की शादी नहीं करूंगा। आओ मेरी बेटी, मैं तुम्हें आज से ही ऑटो चलाना सिखा दूंगा।
फिर पापा चिड़िया अपनी बेटी को साथ लेकर चला जाता है। ऐसे थोड़े ही दिनों में चिड़िया ऑटो चलाना सीख लेती है। कुछ दिनों बाद पापा चिड़िया बीमार हो जाता है और वो तो बिस्तर के साथ लग जाता है। अब तो घर चलाने के लिए पैसे बिल्कुल ख़त्म हो चुके थे। अरे सुनिए, ऐसा कैसे चलेगा? आप बीमार होकर बिस्तर पर लग गए हैं और घर में राशन पानी सब खत्म हो गया है और ऊपर से बिटिया रानी की फीस भी जमा करवानी है। मैं ये सब कैसे करूँगी?
मैं बहुत कोशिश कर रहा हूँ कि खुद में हिम्मत पैदा करूँ और धंधे पर निकलूं, लेकिन मुझ में हिम्मत नहीं पैदा हो रही।
माँ, मैंने पापा से ऑटो चलाना सीख तो रखा है। आज से मैं ऑटो चलाया करूँगी और अपना घर भी चलाऊंगी और अपने पापा का इलाज भी करवाऊंगी। लेकिन बेटा, तुम एक लड़की पक्षी हो, तुम कैसे ऑटो चलाओगी और तुम्हारी तालीम? माँ, लड़की और लड़के में कोई फर्क नहीं। अगर मैं लड़की हूँ तो क्या मैं अपने घर को बर्बाद होता देखूं? अपने माता-पिता के लिए कुछ भी ना करूं? अब आप मुझे ना रोकना, मैं आज से ही ऑटो चलाने का काम शुरू करूंगी। फिर वो चिड़िया जंगल में ऑटो चलाती है। वो सारा दिन यात्री पक्षियों को एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाती और शाम तक जो पैसे कमाती उनसे घर का राशन और अपने पापा की दवा ले जाती। लेकिन ऊपर वाले को कुछ और ही मंजूर था। एक दिन उस चिड़िया के पापा की मृत्यु हो जाती है। उस चिड़िया पर तो गमों का पहाड़ गिर चुका था, लेकिन वो चिड़िया बहुत बहादुर थी।
वो अपनी माँ को उस मुश्किल की घड़ी में सहयोग देती है और दोबारा फिर से ऑटो चलाने का काम शुरू करती है। लेकिन उसकी माँ भी ज़्यादा देर अपने पति की जुदाई का सदमा बर्दाश्त ना कर सकी और एक दिन वो भी ये दुनिया छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए चली गई। उस चिड़िया की तो सारी दुनिया ही उजड़ चुकी थी। कहते हैं ना कि समय दुखों का मरहम होता है, इसलिए समय गुजरने के साथ उस चिड़िया के गम भी थोड़ा कम हो जाते हैं। ऐसे ही एक दिन वो चिड़िया ऑटो में सवारी छोड़कर वापस आ रही थी कि रास्ते में उसका ऑटो खराब हो जाता है। वो खड़ी किसी का इंतजार कर रही थी कि कोई आए और उसका ऑटो ठीक करने में उसकी मदद करे। फिर थोड़ी देर बाद वहाँ एक चिड़ा आता है।
मैडम, आप यहाँ इस सुनसान इलाके में अकेली क्यों खड़ी हैं?
कहीं तुम बबलू तो नहीं हो?
हाँ, मैं बबलू ही हूँ, लेकिन आपको मेरे नाम का कैसे पता चला?
तुम मुझे भूल गए, अपने बचपन के दोस्त को। और फिर बबलू चिड़े को भी सब याद आ जाता है कि वो दोनों तो बचपन के पक्के दोस्त थे। फिर वो चिड़ा भी चिड़िया से मिलकर बहुत खुश होता है। चिड़िया अपने बारे में सब अपने दोस्त को बताती है।
तुम्हारे माता-पिता के बारे में सुनकर मुझे बहुत अफसोस हुआ।
फिर वो चिड़ा और चिड़िया हर रोज मिलने लगे। आहिस्ता आहिस्ता उन्हें एक दूसरे से प्यार हो गया और वो चिड़ा चिड़िया को बिहाकर अपने घर ले जाता है और वो दोनों हंसी खुशी का जीवन बिताने लगते हैं।